नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल फोकस पावर में। तो आज का नोटिफिकेशन आउट किया गया है इंडियन आर्मी की अग्निपथ स्कीम से रिलेटेड। तो नोटिफिकेशन आउट हो चुका है जो कि अभी हाल ही में न्यूज़ में है। तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कब से शुरू होंगे, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहने वाला है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन और एज क्या रहने वाली है, ये सब डिस्कस करेंगे। और किस प्रकार से रजिस्ट्रेशन करना है वो सब इस नोटिफिकेशन में दिया गया है। और कौन कौन सी पोस्ट पे यह नोटिफिकेशन आउट किया गया है तो ये सब आपको इस वीडियो में बना बताते हैं। तो लास्ट तक वीडियो में बने रहें। तो सबसे पहले आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगा join Indian army dot N I C dot in पे। तो इस वेबसाइट पे जाके आपको रजिस्ट्रेशन करना है और रजिस्ट्रेशन ओपन होंगे जुलाई दो हज़ार बाईस, यानी कि एक जुलाई से आपका रजिस्ट्रेशन होना वेबसाइट पे शुरू हो जाएगा। कौन कौन सी पोस्ट के लिए होगा? अग्निवीर जनरल ड्यूटी के लिए, Agniveer technical, Agniveer technical aviation के लिए, Agniveer store keeper, Agniveer clerk, Agniveer tradesman के लिए ये भर्ती होने वाली है। तो टर्म्स एंड कंडीशन क्या है इस भर्ती की, तो वो सब देखेंगे आप। फोर ईयर के लिए आपको रखा जाएगा, इनरोलमेंट किया जाएगा आर्मी में, और इसमें इंक्लूड होगा आपका ट्रेनिंग पीरियड भी। जो भी आपका सिक्स मंथ का ट्रेनिंग पीरियड होगा वो इस चार साल में ही इंक्लूड होगा। नेक्स्ट पॉइंट क्या है टर्म्स एंड कंडीशन में, जो आर्मी एक्ट है उन्नीस सौ पचास, उसके तहत अग्निवीर को लैंड, सी और एयर में कहीं पे भी आपको पोस्टिंग दी जा सकती है। और थर्ड जो पॉइंट है वो है पेंशन और ग्रेजुटी, ये आपको अग्निवीर को नहीं दी जाएगी। जब आप चार साल के बाद पेंशन और ग्रेजुटी आपको कुछ भी नहीं मिलेगी। नेक्स्ट है, जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट होंगे वो सब डिस्कस करेंगे। तो डिस्चार्ज है, जो आप जब चार साल के बाद आप डिस्चार्ज हो जाओगे तो आपको अग्निवीर का एक टैग मिलेगा और आपको सेवानिधि पैकेज दिया जाएगा चार साल के बाद। सेवानिधि जो पैकेज होगा उसमें आपको लगभग दस से ग्यारह लाख रुपए का अमाउंट दिया जाएगा, जो कि नॉन टैक्सेबल होगा। और इनरोलमेंट फॉर रेगुलर कैडर, तो जो भी बैच होगा अग्निवीर अग्निवीर पच्चीस परसेंट जो रेगुलर कैडर होंगे तो उसमें से पच्चीस परसेंट रेगुलर होंगे और पचहत्तर परसेंट जो उस बैच के होंगे उनको चार साल के बाद आर्मी से हटा दिया जाएगा। तो फोर ईयर के बाद और जो भी इसका सिलेक्शन क्राइटेरिया होगा वो इंडियन आर्मी की जो जुडिशरी डिसाइड करेगी कि किस बेस पे जो पच्चीस परसेंट है उनका सिलेक्शन किस तरह से किया जाएगा, वो इंडियन आर्मी की जुडिशरी डिसाइड करेगी। अभी इस नोटिफिकेशन में इसके बारे में कोई भी जिक्र नहीं किया गया है। तो आगे बढ़ते हैं इस नोटिफिकेशन में।
तो आपका लीव क्या होने वाला है और पे अलाउंस क्या होने वाला है अग्निवीर के, ये भी दिया गया है। तो तीस दिन की छुट्टी दी जाएगी आपको एक साल में एनुअल लीव, और सिक लीव अगर आपको कोई बीमारी आ जाती है तो वो मेडिकल के मेडिकल एडवाइस के हिसाब से आपको सिक लीव भी दी जाएगी। तो पे अलाउंस क्या है, तो तीस फर्स्ट ईयर में आपको तीस हज़ार, सेकंड ईयर में आपको तैंतीस हज़ार, थर्ड ईयर में आपको छत्तीस हज़ार पाँच सौ और फोर्थ ईयर में चालीस हज़ार का सैलरी आपको पर मंथ दी जाएगी। और इसमें से आपका थर्टी फाइव परसेंट जो आपका थर्टी परसेंट होगा वो आपका काटा जाएगा और एक कॉर्पस फंड में जमा होगा, और उसमें जितनी आपका सैलरी से कटेगा उतना ही गवर्नमेंट भी आपको ऐड करके देगी। और यही आपका सेवानिधि जो पैकेज होगा लास्ट में चार साल के बाद, ये आपको लमसम दस ग्यारह लाख के आसपास आपको दिया जाएगा, जो कि नॉन टैक्स नॉन टैक्सेबल होगा, इसमें कोई भी आपका टैक्स नहीं लगेगा। नेक्स्ट है जो अलाउंस होंगे राशन वगैरह टी ए डी ए वो आपको दिया जाएगा जब तक आप सर्विस में रहेंगे। और लाइफ इंश्योरेंस जो कवर है वो आपका अड़तालीस लाख का होगा लाइफ इंश्योरेंस कवर, इसके लिए कोई भी आपको अलग से चार्ज नहीं लगेगा, ये फ्री ऑफ कॉस्ट होगा। लाइफ लाइफ इंश्योरेंस कवर अड़तालीस लाख का होने वाला है एज पर अगर आपको ड्यूटी के टाइम पे कुछ इंसिडेंट हो जाता है या फिर कोई सैनिक वीर गति को प्राप्त हो जाता है तो उसके उसके जो इंश्योरेंस होगा वो अड़तालीस लाख का होने वाला है। तो बेनिफिट क्या रहने वाले हैं चार साल की सर्विस के बाद, या फिर जो आपको सबसे पहले सेवानिधि पैकेज दिया जाएगा जो कि लमसम ग्यारह लाख के आसपास होगा। नेक्स्ट है अग्निवीर सर्टिफिकेट दिया जाएगा, जो अग्निवीर स्किल सर्टिफिकेट होगा जो आपके फ्यूचर में आगे काम आने वाला है। नेक्स्ट है आपका अगर दसवीं से ही आर्मी में ज्वाइन कर चुके हैं तो जब आप चार साल की ड्यूटी करेंगे तो आपको साथ में क्लास ट्वेल्थ पास का भी सर्टिफिकेट आपको दिया जाएगा। तो ये सब बेनिफिट है अग्निपथ स्कीम के। तो अब आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको बताया जुलाई दो हज़ार बाईस से रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएंगे एक जुलाई से। और join Indian army dot N I C dot in पर आपको जाके प्रोफाइल बनानी है, अपनी चेक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक करनी है कि आप कौन सी पोस्ट के लिए हैं, जैसे अलग अलग पोस्ट है, general duty, technical store keeper, वो आगे डिस्कस करेंगे। तो ये सब आप प्रोफाइल बना के अपनी एलिजिबिलिटी चेक कर सकते हैं। और जब भी आपका रैली साइट पे नोट रैली होगी तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा और आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। तो नेक्स्ट नेक्स्ट है आगे इसमें कि कौन कौन सी पोस्ट के लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहने वाली है। तो सबसे पहले है अग्निवीर जनरल ड्यूटी के लिए। तो अग्निवीर जनरल ड्यूटी के लिए आपका टेंथ पास होना ज़रूरी है और पैंतालीस परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए, टोटल परसेंटेज होनी चाहिए। और thirty three percent marks each subject में, हर सब्जेक्ट में थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स होने चाहिए। एज होगी साढ़े सत्रह से तेईस साल, जो कि तेईस साल जो दो साल एज बढ़ाई गई वो सिर्फ फर्स्ट बैच के लिए होगी जो दो हज़ार बाईस तेईस का बैच होने वाला है। आगे इसमें एज इक्कीस ईयर की हो जाएगी। नेक्स्ट है अग्निवीर टेक्निकल के लिए। तो अग्निवीर टेक्निकल के लिए या तो आपके पास I T I होनी चाहिए या फिर आपका इंटरमीडिएट होना चाहिए पी सी एम से, फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स से, और साथ में आपका इंग्लिश होना चाहिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ, और फोर्टी परसेंट ईच सब्जेक्ट में आपके मार्क्स होने चाहिए अग्निवीर टेक्निकल के लिए। और एज क्राइटेरिया है इसमें साढ़े सत्रह से तेईस साल। नेक्स्ट पोस्ट है अग्निवीर क्लर्क और स्टोर कीपर। इसमें भी इंटरमीडिएट होना चाहिए आपका मैथ्स, अकाउंट्स या फिर बुक कीपिंग से, और साथ में आपका इंग्लिश सब्जेक्ट होना मैंडेटरी है। ये सब्जेक्ट आपके मैंडेटरी होंगे और फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपका स्कोर होना चाहिए। नेक्स्ट है इसमें अग्निवीर ट्रेड्समैन टेंथ के लिए और अग्निवीर ट्रेड्समैन एट्थ के लिए। तो जो अग्निवीर ट्रेड्समैन टेंथ होगा उसमें दसवीं पास मांगेगा और एट्थ वालों के लिए एट्थ पास मांगेगा। एज क्राइटेरिया सेम है साढ़े सत्रह से तेईस साल। तो ये इन इन पोस्टों के लिए आपका नोटिफिकेशन आउट किया गया है। और साथ में यहाँ पे नोट भी दिया गया है जो अपर एज लिमिट है इक्कीस से तेईस साल करी गई है, वो सिर्फ दो हज़ार बाईस तेईस का जो बैच होगा इसी के लिए या एक टाइम के लिए रिलैक्सेशन दिया गया है। अगला जो बैच के लिए नोटिफिकेशन आएगा उसमें इक्कीस साल ही आपको एज देखने को लिए मिलेगी। तो अब आप फिजिकल स्टैंडर्ड देख सकते हैं, वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हैं। तो ये सब आपको पता होना चाहिए। सोलह सौ मीटर कितने मिनट में मारेंगे तो फर्स्ट ग्रुप में आएंगे, सेकंड ग्रुप में आएंगे, ये सब आप देख सकते हैं। और आपको अगर नोटिफिकेशन चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहाँ से आप ये नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपके पास क्या क्या होना चाहिए, एजुकेशन सर्टिफिकेट होनी चाहिए, domicile certificate, caste certificate, religious certificate, school certificate, character certificate, unmarried certificate, relationship certificate. और इसके अलावा अगर आपके पास एन सी सी और स्पोर्ट्स के सर्टिफिकेट हैं तो आपको बोनस मार्क्स दिए जाएंगे as per your certificate grade. जैसे एन सी सी का सी सर्टिफिकेट के लिए सबसे ज़्यादा मार्क्स है फिफ्टीन फिफ्टीन मार्क्स। और अगर आई आपके पास टेक्निकल में I T I का डिप्लोमा है या फिर I T I है आपके पास तो वन ईयर I T I के लिए तीस मार्क्स दिए जाएंगे बोनस के, टू ईयर I T I के लिए चालीस मार्क्स और डिप्लोमा होल्डर वालों के लिए पचास मार्क्स दिए जाएंगे। ऐसी ही आपका स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट में वेटेज दिया जाता है कि डिस्ट्रिक्ट के लिए अलग, नेशनल लेवल के लिए अलग, इंटरनेशनल के लिए अलग। और जो इसमें है मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है वह है एक अक्टूबर दो हज़ार बाईस को आपका एज काउंट होगा। इंडियन आर्मी का नोटिफिकेशन में ये दिया गया है। जो एयरफोर्स और आगे नेवी का नोटिफिकेशन आएगा उसमें कुछ चेंजेस हो सकते हैं, उनकी जो डेट हो सकती है कैलकुलेशन की, डेट ऑफ बर्थ कब काउंट होगी या एज कब काउंट होगी वो अलग हो सकता है। तो उसके लिए आप चैनल के साथ बने रहें, आगे जो भी नोटिफिकेशन आएगा उसकी जानकारी के लिए।
तो ये था इंडियन आर्मी का नोटिफिकेशन। बाकी ये आप पी डी एफ डाउनलोड करके खुद से भी एक बार रजिस्ट्रेशन करने से भी पहले आप पढ़ सकते हैं। जो भी इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पॉइंट थे इस इस नोटिफिकेशन में वो आपको डिस्कस कर दिए गए हैं। और ये आपका लिस्ट है कहाँ पे आपकी ट्रेनिंग होगी, स्टेट वाइज सब दिया गया है, ये सब आप देख सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। आने वाला जो अग्निपथ स्कीम से रिलेटेड इंडियन आर्मी का नोटिफिकेशन तो ये डिस्कस कर चुके हैं। जो इंडियन एयरफोर्स और इंडियन नेवी का जो नोटिफिकेशन आ रहा है उसकी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद।